हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आप लोगों ने अपने पुस्तक में रवींद्रनाथ ठाकुर द्वारा लिखित कहानी छुट्टी को पढ़ा ही होगा। आज मैं इस कहानी को अपने शब्दों में आप लोगों को समझा रही हूँ ताकि कहानी का सारांश या मूल भाव आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए, क्योंकि आप जब कहानी को अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो पाठ से आए प्रश्न का उत्तर भी आप बहुत ही सहजतापूर्वक लिख भी सकते हैं। तो इसीलिए कहानी आपके दिमाग में एकदम से याद होकर रहनी चाहिए। तो कहानी को आप तो रीडिंग करते ही हैं, रीडिंग करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इसके साथ ही साथ कहानी के मूल बातों को भी समझ लेना अत्यंत आवश्यक है। तो आज मैं जिस तरह से आप लोगों को कहानी का सारांश या मूल भाव समझा रही हूँ, उसे सुनने के बाद आप स्वयं देखेंगे कि आप परीक्षा में पूछे गए हर प्रश्न का जवाब बहुत ही अच्छी तरह से लिख पा रहे हैं। तो चलिए आरंभ कर रही हूँ। छुट्टी रवींद्रनाथ टैगोर। छुट्टी कहानी एक बालक फटिक चक्रवर्ती के जीवन की मार्मिक कहानी है। तो यह किसकी कहानी है? एक बालक की कहानी है जिसका नाम क्या है? फटिक चक्रवर्ती। फटिक के पिता की मृत्यु हो गई है। वह तेरह वर्ष का बालक है। उसका एक छोटा भाई माखन लाल है। यानी फटिक चक्रवर्ती का एक छोटा भाई है, उसका नाम क्या है? माखन लाल। और फटिक की उम्र कितनी है? तेरह वर्ष है। पिता की मृत्यु हो जाने के बाद उसकी माँ ही अपने दोनों पुत्र फटिक और माखन का अकेले ही भरण पोषण करती है। फटिक चक्रवर्ती को सभी बालक अपना सरदार मानते हैं, यानी वो सभी मित्रों में क्या है? सरदार है, जिसको हम लोग कहते हैं ना मुखिया, हेड। एक दिन की बात है, नदी के किनारे खेलते हुए बालकों के सरदार फटिक के दिमाग में एक नई बात सूझी। किसी ने विशाल साल की लकड़ी से मस्तूल बनाने के लिए साल की लकड़ी को नदी के किनारे रखा था, तो उस लकड़ी को लुढ़काते हुए नदी में धकेल दिया जाए, यह उसके दिमाग में विचार आता है।
तो फटिक के दिमाग में क्या विचार आया कि किसी व्यक्ति ने एक साल की लकड़ी को खरीद करके नदी के किनारे रखा है, किस लिए? मस्तूल बनाएगा। तो इन बच्चों के दिमाग में यह शरारत सूझती है कि उस साल की लकड़ी को किसी तरह से धकेल कर नदी में डाल दिया जाए। जिसकी साल की लकड़ी है वह जब उस लकड़ी को जगह पर ना पाकर कितना विस्मित होगा, उसे कितनी असुविधा होगी, यह सोचकर बालकों ने इस कार्य को करने में फटिक को अपनी सहमति दी और आनंद व्यक्त किया। और सब बच्चे भी बहुत खुश हुए इस बात से कि जिस व्यक्ति का वह लकड़ी है, जब वह आएगा और वह अपनी लकड़ी को नहीं ढूंढ पाएगा तो क्या करेगा, उसकी प्रतिक्रिया कैसी होगी। यह सोचकर बच्चों ने अपनी सहमति जता दी कि फटिक के साथ मिलकर वह लकड़ी को नदी में धकेल देगा। जब सभी बालक उस लकड़ी को कमर कसकर मनोयोग से धकेलने को तैयार हुए, तभी फटिक का छोटा भाई माखन लाल आकर लकड़ी के कुंदे पर बैठ गया। फटिक के कहने पर भी लकड़ी पर से उठा नहीं। तब फटिक ने माखन के साथ ही लकड़ी को लुढ़काने का प्रस्ताव बालकों में रखा और इस प्रकार लकड़ी के लुढ़काने से माखन जमीन पर गिर पड़ा। तो अब क्या होता है कि जब बच्चे यह तय करते हैं कि लकड़ी को अब लुढ़काया जाए, तभी जो है फटिक का भाई माखन आकर उस लकड़ी के कुंदे पर बैठ गया और बार-बार कहने पर भी वह लकड़ी के कुंदे से हटा नहीं। तब फटिक ने अपने मित्रों के साथ यह तय किया कि माखन के साथ ही लकड़ी को लुढ़का दिया जाए। और जब ऐसा होता है तो क्या होता है, लकड़ी के लुढ़काने से माखन ज़मीन पर गिर पड़ता है। माखन ज़मीन से उठकर फटिक को मारना शुरू कर दिया, रोता हुआ घर चला गया। अब खेल बीच में ही रुक गया। तभी एक बाहरी नाव घाट पर लगी और उससे एक अधेड़ सज्जन किनारे उतरकर फटिक से चक्रवर्ती का घर का पता पूछता है। यद्यपि वह सज्जन फटिक का मामा है, पर फटिक उसे नहीं पहचान पाया था। खेल तो बीच में रुक गया क्योंकि माखन रोता हुआ घर चला गया। तभी जो है एक नाव आकर किनारे पर लगती है, जिससे एक अधेड़ सज्जन उतरते हैं और वह फटिक से ही चक्रवर्ती का घर का पता पूछता है। तो ये चक्रवर्ती का घर किसका घर है? फटिक का ही घर है। और वह व्यक्ति जो है वो फटिक का मामा है, लेकिन फटिक उसे पहचान नहीं पाया। जब फटिक घर पहुंचा तो माँ का क्रोध उस पर बरस पड़ा कि उसने माखन को मारा है, पर फटिक ने इसे अस्वीकार किया। अपने भाई से मिलकर फटिक की माँ आनंद से भर गई। उसने अपनी आप बीती अपने भाई को सुनाई कि पति की मृत्यु पश्चात वह अकेले ही दोनों पुत्रों की देखरेख कर रही है। साथ ही फटिक के पढ़ाई में अरुचि, उच्छृंखलता को लेकर चिंता व्यक्त की। इन सारी बातों को सुनकर फटिक के मामा, जिनका नाम क्या है, विश्वम्भर बाबू, यह प्रस्ताव रखते हैं कि वे फटिक को अपने साथ कलकत्ता ले जाकर वहीं पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था करें।
तो जब फटिक के मामा उसके घर पहुंचते हैं तो उसकी माँ अत्यंत प्रसन्न होती है, अपनी आप बीती सुनाती है और बतलाती है कि फटिक की किस प्रकार पढ़ाई में अरुचि है, वह किस प्रकार उच्छृंखल हो गया है। तब फटिक के मामा अपनी बहन को यह प्रस्ताव देते हैं कि वह फटिक को अपने साथ कलकत्ता ले जाएंगे और वहीं पर पढ़ाएंगे लिखाएंगे। फटिक की माँ को हमेशा यह आशंका और भय रहता कि फटिक अपने भाई माखन को नदी में न धकेल दे, मारपीट न करे, इसलिए उसने फटिक को अपने भैया संग कलकत्ता भेजने में कोई आपत्ति नहीं जताई। साथ ही फटिक भी मामा के संग कलकत्ता जाने की खुशी में रात भर नहीं सो सका। तो इस प्रकार चूँकि फटिक को की जो बदमाशी थी, उच्छृंखलता थी, उससे उसकी माँ बड़ी परेशान रहती थी, बहुत चिंतित रहती थी, इसलिए उसने अपने भाई के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया और फटिक भी खुशी खुशी अपने मामा के साथ कलकत्ता जाने के लिए तैयार हो गया और इस खुशी से उसे रात भर नींद भी नहीं आई। उसी से वह रात भर सो नहीं पाया। कलकत्ता जाते समय फटिक ने अपनी मछली पकड़ने की बंसी, पतंग, लट्टू सब कुछ अपने भाई माखन को दे दिया। फटिक जब कलकत्ता जाने लगा तो अपना सारा खिलौना, जो मछली पकड़ने का बंसी है, पतंग है, लट्टू है, सब कुछ अपने भाई को दे दिया। कलकत्ता पहुंचने पर उसका दाखिला एक स्कूल में करा दिया गया, पर अफसोस उसकी मामी को उसके घर पर रहने से प्रसन्नता नहीं थी। वहाँ उसे स्नेह का अभाव था। वह मन ही मन अनुभव करता था कि वह दुनिया में कहीं भी ठीक से खप नहीं सकता। यही कारण है कि वह अपने अस्तित्व के लिए हमेशा लज्जित बना रहता। उसके मन में एक प्रकार की हीन भावना ने जन्म ले लिया। जब वह कलकत्ता पहुंचता है तो उसके मामा ने उसका दाखिला के स्कूल में करा दिया, लेकिन उसे यह समझ में आ गया था कि उसकी मामी उसे पसंद नहीं करती है। तो उसे यह भी समझ में आ गया कि वह दुनिया में कहीं भी ठीक तरह से खप नहीं सकता है और इसी कारण उसके मन में एक हीन भावना का जन्म होता है। ऐसे में फटिक का मन मातृ स्नेह के लिए व्याकुल हो गया। उसे महसूस होने लगा कि माँ के बिना हर स्थान नरक जैसा है। मामी के आग्रह को हमेशा स्वीकार कर प्रत्येक कार्य को करता है, परंतु बदले में कभी उसे स्नेह नहीं मिला, बल्कि प्रताड़ना ही प्राप्त हुई। इस प्रकार के अनादर को पाकर उसका बाल मन आहत हो उठा। अब फटिक को समझ में आ रहा था कि माँ के बिना उसका जीवन जो है वह बेकार है। माँ के बिना संसार का हर जगह नरक के समान है। वह जितना भी अच्छा कार्य करे, परंतु उसे कभी भी अपनी मामी से स्नेह नहीं प्राप्त हुआ और इस प्रकार उसका बाल मन जो है आहत हो गया।
अब उसे अपना गांव याद आता, माँ याद आती, नदी का किनारा और उसके मित्र बहुत याद आते, पर वह क्या कर सकता था। उसका हृदय भीतर ही भीतर रोता था। जैसे गोधूली बेला में बछड़ा अपनी माँ से मिलने को व्याकुल होता है, ठीक उसके हृदय की यही दशा हो चली। उसका हृदय हर वक्त माँ माँ पुकारता। अब फटिक की ऐसी दशा हो गई कि अब उसका मन कलकत्ता में नहीं लगता था। उसे अपना घर याद आता, उसे अपना गांव याद आता था, उसे अपने मित्र याद आते थे और सबसे बढ़कर उसे उसकी माँ याद आती थी। जैसे कि शाम के समय गोधूली बेला में बछड़ा अपनी माँ से मिलने के लिए व्याकुल होता है, ठीक वैसी ही व्याकुलता फटिक के मन में भी अपने माँ के लिए उत्पन्न हो रही थी और उसका हृदय जो है हर समय मानो माँ को ही पुकार रहा था। स्कूल में भी वह मास्टर साहब के प्रश्नों को सुनता पर कोई जवाब नहीं देता। मास्टर साहब के मार को चुपचाप सहता। जब लड़कों को कभी किसी छत पर खेलते देखता तो उसे अपना मित्र अपने खेल का समय याद आता। एक दिन उसने बहुत हिम्मत करके अपने मामा से पूछा कि वह अपने गांव माँ के पास कब जाएगा, तो मामा ने कहा कि स्कूल की छुट्टी होने पर। पर अफसोस, छुट्टी तो कार्तिक महीने में होगी और उसमें तो अभी बहुत देर है। तो इस प्रकार फटिक जो है काफ़ी गुमसुम हो गया। स्कूल में जब मास्टर साहब किसी प्रश्न का उत्तर पूछते तो वो जवाब नहीं देता, वो चुप रहता, मास्टर साहब की मार खाता और सब कुछ चुपचाप सहता। जब किसी बच्चे को खेलते देखता तो उसे अपना गांव, अपने मित्र याद आते। एक दिन उसने हिम्मत करके अपने मामा से पूछ ही लिया कि वह अपने गांव कब जाएगा। तब उसके मामा ने कहा कि जब स्कूल की छुट्टी होगी। और स्कूल की छुट्टी कब होगी? कार्तिक महीने में, जिसमें अभी बहुत देर है। फटिक का बाल मन व्यथित हो उठा। उसके हृदय विदारक चित्कार को कोई सुन नहीं पा रहा था। फटिक का जो हृदय अंदर ही अंदर रो रहा है, अंदर ही अंदर हृदय विदारक चित्कार कर रहा है, लेकिन उसे सुनने वाला कोई नहीं था। एक दिन की बात है कि फटिक की एक पुस्तक खो गई। सहज पाठ वह तैयार न कर पाता था। उस पर मास्टर जी की मार ऊपर से पड़ती थी। उसके ममेरे भाइयों ने उससे बातचीत बंद कर दी। लाचारी बस फटिक ने अपनी मामी से अपनी किताब के खो जाने की बात कही तो मामी ने भी खरी खोटी सुनाई। एक दिन की बात है कि एक पुस्तक थी फटिक के पास जो खो गई और उसने इस घटना का उल्लेख अपनी मामी से किया, तो बदले में मामी ने उसे बहुत खरी खोटी सुनाई।
फटिक का बाल मन आहत हो गया। उसकी दीनता और हीनता ने उसे बर्बाद कर दिया। उसे लगा कि वह दूसरों का पैसा बर्बाद कर रहा है। उसी रात उसे बुखार आ गया और उसने महसूस किया कि अब उसे माँ की ही ज़रूरत है। अब वह यहाँ नहीं रह सकता है। बस फिर क्या था, वह बिना किसी को बतलाए घर से निकल पड़ा। सुबह मामा ने बहुत ढूंढा और फिर पुलिस को उसके गुम हो जाने की सूचना दी गई। उस रात खूब मूसलाधार वृष्टि हुई। धीरे धीरे करके फटिक के मन में यह विचार आ गया कि अब यहाँ उसका कोई स्थान नहीं है, अब उसे हर हाल में उसे माँ के पास जाना है। इत्तेफाक से उस दिन फटिक को बुखार आ गया और वह निश्चय कर लिया था कि वह मामा का घर छोड़ करके अपने गांव चला जाएगा। इसलिए वो क्या करता है, घर से निकल पड़ता है। सुबह मामा बहुत ढूंढते हैं और अंत में पुलिस को इसकी सूचना देते हैं। संध्या के समय पुलिस ने फटिक को उसके मामा के घर पहुंचा दिया। तब पुलिस छानबीन करके, खोज करके फटिक को ढूंढ लेती है और उसे फिर से उसके मामा के घर पहुंचा देती है। वह उस समय कीचड़ से लथपथ था, उसका शरीर ज्वर से तप रहा था। मामा ने डॉक्टर को बुलाया पर कोई लाभ नहीं हुआ। फटिक सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ को खोज रहा था। उसे सिर्फ माँ चाहिए। वह उन्मादी की तरह छत की ओर देखता और कहता कि माँ, मेरी छुट्टी हो गई। मामा ने डॉक्टर को बुलाया परंतु उसका कोई लाभ नहीं हुआ। उसका बुखार नहीं कम हो रहा था। वो बार बार अपनी माँ को ही खोज रहा था और छत की ओर देखता और पागल की तरह कहता कि माँ, मेरी छुट्टी हो गई। मामा ने उसके माँ को उसकी बीमारी की सूचना दे दी। फटिक की दृष्टि दरवाजे पर ही टिकी थी। दो दिन बाद फटिक की माँ रोती बिलखती आई और उसने फटिक को अपने गले से लगा लिया। अपने माँ की आवाज़ सुनकर फटिक धीरे धीरे मृदु स्वर में माँ से कहा, माँ, अब मेरी छुट्टी हुई है, अब मैं घर जा रहा हूँ माँ। मामा ने उसके माँ को यहाँ आने की सूचना दे दी कि फटिक बहुत बीमार है, ताकि वो जल्द आ जाए। दो दिन बाद उसकी माँ आती है। आते ही उसे गले लगा लेती है। अपनी माँ को देखकर फटिक माँ से यह कहता है कि माँ, अब मेरी छुट्टी हुई है, अब मैं घर जा रहा हूँ। यह कहते ही फटिक के प्राणों का अंत हो गया। यानी यहाँ पर जो छुट्टी है, यानी इस संसार से उसकी छुट्टी हो गई, इस संसार से फटिक को मुक्ति मिल गई। माँ उसे गोद में लेकर उसे गले लगाकर बिलखने लगी। इस प्रकार फटिक ने अपने जीवन से हमेशा के लिए छुट्टी पा ली। एक बालक का अस्तित्व माँ के बिना नहीं होता है। माँ ही बच्चे का जीवन का आधार होती है। एक बच्चा इस बात को माँ के साथ रहते हुए समझ नहीं पाता है। फटिक के साथ भी ऐसा ही हुआ। जब तक वह माँ के पास था उसने इस सत्य को नहीं समझा, इसलिए माँ को छोड़कर मामा के घर जाते समय वह काफ़ी खुश था। पर उसका बालमन मामा के घर आकर इतना आहत हुआ कि माँ की कमी उसे इतनी खली कि अंत में उसकी मृत्यु हो गई।
तो यहाँ पर कहानीकार ने इस बात को समझाया है कि एक बच्चा के लिए उसके जीने का आधार, उसके जीवन का आधार उसकी माँ ही होती है। बच्चा जब माँ के साथ रहता है तब माँ के महत्व को समझ नहीं पाता है, लेकिन जब वह माँ से दूर होता है तब वह इस सत्य को समझ पाता है कि माँ के बिना उसका जीवन जो है कितना सूना है, कितना अधूरा है। माँ ही बच्चे के अंतर्मन को अच्छी तरह से समझ सकती है। इस सत्य को फटिक भी समझ पाया। जब वह मामा के घर जा रहा था तो काफ़ी खुश था, लेकिन जब मामा के घर आकर रहने लगा तब उसे माँ की अहमियत समझ में आई और इसका प्रभाव उसके बाल मन पर इतना पड़ा कि अंत में उसकी मृत्यु हो गई। तो यह है छुट्टी कहानी का सारांश। तो उम्मीद करती हूँ कहानी का सारांश आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, सभी मित्रों में शेयर अवश्य करें। जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हर वीडियो का लाभ उन्हें समय-समय पर मिलता रहे। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ हैं। धन्यवाद।